दोस्तों, किसी भी फोटोग्राफर के लिए उसके फोटोज़ और वीडियोस का डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और कई बार हमारी कुछ ऐसी BAD HABITS होती हैं जिसकी वजह से हमारा कैमरा का SD card या मेमोरी कार्ड जो है वो डैमेज हो जाता है या करप्ट हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे उन 10 BAD HABITS के बारे में। अगर आप उन्हें छोड़ देंगे तो I am sure कि आपका जो कैमरा का कार्ड है, SD card या मेमोरी कार्ड, वो कभी भी करप्ट नहीं होगा, क्योंकि अगर आपकी फोटोज़ या वीडियोस डिलीट हो गए तो आपके सामने बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। और बहुत सारे फोटोग्राफर्स ने मुझे इस वीडियो को बनाने के लिए भी कहा, तो मैंने सोचा क्यों ना आज इस विषय पे बात करें। तो इस वीडियो को छोड़ के कहीं मत जाइएगा। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, बहुत सारे फोटोग्राफर्स क्या गलती करते हैं, वो अपना देखिए कैमरे का जो मेमोरी कार्ड होता है यहाँ पर, वो जब भी अपना शूट ख़त्म करते हैं तो अपने कैमरे का मेमोरी कार्ड इस तरह से बाहर निकालते हैं और सीधा जो है लैपटॉप में लगा देते हैं और फिर दोबारा जो है इसको इस तरह से वापस लगा देते हैं। या कई बार वो जो है 20-20 शॉट लेते हैं, 50-50 शॉट लेते हैं, क्योंकि उनके कई बार मेमोरी कार्ड में जगह बराबर नहीं होती, उसे बाहर निकालते हैं और फिर जो है क्या लैपटॉप में लगा के ट्रांसफ़र करते हैं और फिर दोबारा जो है इसको इस तरह से लगा देते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो हैबिट है बार-बार मेमोरी कार्ड को कैमरा से बाहर निकालने की और फिर वापस लगाने की, ये बहुत ही ख़राब हैबिट है। क्योंकि क्या होता है कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो देखिए इधर जो कार्ड आपका जो है यहाँ पर आपकी देख रहे हैं आप ये गोल्ड जैसा, ये येलो येलो, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर इसका एक इंटरनल सर्किट होता है जहाँ पर वो बराबर टच करती है। अब जितनी बार आप कार्ड बाहर निकालेंगे अंदर डालेंगे, वो वहाँ पर अंदर जो है डेंट डालती है धीरे धीरे, और कई बार जो है आपको पता नहीं चलता आपने कार्ड लगाया और आपका कार्ड जो है वो डैमेज हो जाता है। तो भाई ये हैबिट आप बिल्कुल छोड़ दीजिए। उसकी जगह अगर आपको अपनी फ़ोटोज़ को ट्रांसफ़र ही करना है तो आप हमेशा देखिए दोस्तों इस तरह का जो केबल आता है हमारे कैमरे के साथ में, या अलग से आप उसे परचेज कर सकते हैं, तो आपको जब भी पिक्चर्स ट्रांसफ़र करनी है तो आप इस केबल का इस्तेमाल करें, ना कि कार्ड को बार बार बाहर निकालें और अंदर डालें। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी दूसरी BAD HABITS की। अब बहुत सारे फोटोग्राफर्स क्या करते हैं, जब भी फोटो शूट करते हैं तो जैसे ही कोई पिक्चर को उन्होंने खींचा, इमीडिएटली जो है कैमरा को बंद कर देते हैं। बंद करने से मतलब है कि वो इमेज जो है बराबर से कार्ड पर रिटर्न ही नहीं हुई और उसके पहले आपने कैमरा को बंद कर दिया, या आपने 10-12 पिक्चर्स खींचे और सीधा अपने कैमरा को जैसे आपने शॉट खत्म किया बंद कर दिया। अब वो पिक्चर्स पूरी रिटर्न ही नहीं हुई और आपने कैमरा को बंद कर दिया, तो त-, तीन चार पिक्चर्स तो जो है वो आपकी स्टोर हो जाती है, बाकी पिक्चर्स जो है वो करप्ट हो जाती है। और जब आप अपने पिक्चर्स को ट्रांसफर करते हो तो वहां आप देखते हो या तो कार्ड रीड ही नहीं कर रहा, या आपकी इमेजेस जो है बराबर से नहीं दिखा रहे हैं, या दो तीन इमेजेस दिखा रही हैं, या बाकी की इमेजेस मिसिंग है। तो इस गलती को भी जो है आप हमेशा नज़रअंदाज मत करिएगा। आप पहले अपनी पूरी पिक्चर्स को रिटर्न होने दीजिए, उसके ऊपर राइट होने दीजिए, और उसके बाद ही जो है आप अपने कैमरा को स्विच ऑफ करिए। अब तीसरी सबसे बड़ी गलती जो फोटोग्राफर्स करते हैं वो ये करते हैं कि भैया आप वेडिंग photography में हैं, किसी इवेंट photography को कवर कर रहे हैं, आपका एक कार्ड फुल हो गया तो आपने अपने दूसरे साथी से या आपने अपने ही Camera Bag से दूसरा कार्ड निकाला और जो है उसके अंदर इंसर्ट कर दिया। अब यहाँ पर सबसे बड़ी गलती क्या होती है, अगर आप मान लीजिए किसी दूसरे फोटोग्राफर्स का कार्ड डाल के अपने कैमरा में डाल रहे हैं और आपने उसे फॉर्मेट ही नहीं किया है, तो भी आपका जो कार्ड जो है वो करप्ट हो सकता है, डैमेज हो सकता है। या आप अपना खुद का भी अपने बैग में से निकाल के दूसरा कार्ड डाल रहे हैं कार्ड फुल होने के बाद, तो आप उसे पहले फॉर्मेट करिए, उसके बाद ही उस कार्ड को यूज़ करिए। कई बार आपको जाने अनजाने में बात आप ध्यान नहीं देते और आप इवेंट में या वेडिंग में शूट करते वक्त जो है अपने जो भी आपका फेलो फोटोग्राफर है, आप कहते हैं भाई तेरा कार्ड लगा दे, मेरा कार्ड फुल हो गया है, तो वो दूसरा कार्ड डाल दिया और आपने उसे फॉर्मेट नहीं किया। तो यहाँ पर दोस्तों ये बहुत सिली मिस्टेक है, लेकिन आपको बहुत भारी पड़ सकती है जब आप अपने घर जाते हैं शूट करने के बाद और देखते हैं कि भाई मेरा तो कार्ड ही रीड नहीं कर रहा है। अब चौथी सबसे बड़ी गलती जो फोटोग्राफर्स करते हैं दोस्तों वो ये कि कई बार वो अपने कार्ड की जो भी स्टोरेज लिमिट होती है बिल्कुल फुल कर देते हैं, एकदम फुल। अब वहां पर कई बार क्या होता है, जो इसका जो हेड होता है SD card का, उसके ऊपर कई बार जो है आपकी इमेजेस ओवर रिटर्न हो जाती हैं, तो इस वजह से भी आपका डेटा आपका जो है कई बार करप्ट हो जाता है या कार्ड कई बार रीड नहीं करता जब आप उसे कंप्यूटर में लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी मान लीजिए सिक्सटी फोर जी बी का कार्ड आप यूज़ करें तो भाई उसके अंदर आप थोड़ी स्पेस छोड़ दीजिएगा ट्रांसफर करने के पहले। ऐसा नहीं कि आपने पूरा सिक्सटी फोर का सिक्सटी फोर जी बी जो स्टोरेज पूरी यूज़ कर ली, आप वहां पर कम से कम पचास सौ एम बी की जगह छोड़िए, उसके बाद आप जो है ट्रांसफर करिए और फिर जो है आप दोबारा उस कार्ड को फॉर्मेट करके अपने कैमरा में लगाइए। अब पांचवी गलती भी दोस्तों इसी बात से रिलेटेड है। कई फोटोग्राफर्स क्या करते हैं, जब उनका कार्ड फुल हो जाता है तो वो पिक्चर्स को ट्रांसफर ही नहीं करते। वो क्या करते हैं कि कुछ पिक्चर्स डिलीट करी, फिर कुछ पिक्चर शूट कर ली, फिर आठ दस पिक्चर डिलीट करी, फिर आठ दस पिक्चर शूट कर ली कि भाई इसमें से दो तीन तो हमें मिल ही जाएगी। तो ये जो बार बार कार्ड फुल होने के बाद आप उसको डिलीट कर रहे हैं इमेजेस को, फिर शूट कर रहे हैं, फिर डिलीट कर रहे हैं, तो इस वजह से भी जो है आपका कार्ड जो है कई बार SD card या memory card डैमेज हो जाता है। भाई अगर आपका कार्ड फुल हो गया है या फुल होने के बिल्कुल पास है तो भाई पहले आप उसे ट्रांसफर कर लीजिए, दोबारा लगा लीजिए फॉर्मेट करके और फिर शूट करना शुरू करिए। लेकिन बहुत सारे फोटोग्राफर जो है ना उनको लगता है कि ये थोड़ा सा टीडियस जॉब है यार, टाइम लग जाएगा, मैं कार्ड को बाहर निकालूंगा। तो वो भैया आपकी मान लीजिए 500 लिमिट है आपकी फोटोज़ की, तो 500 होने के बाद उन्होंने 10 पिक्चर डिलीट कर दी, फिर दोबारा 5 पिक्चर शूट कर ली, फिर 10 पिक्चर डिलीट करी, फिर 5 पिक्चर शूट कर ली, सोच के कि भाई इसमें से 2-5 तो मिल जाएंगी, और बराबर वो कंटिन्यूसली इस तरह से शूट करते हैं। तो ये बैड हैबिट आपको दोस्तों छोड़नी पड़ेगी। अब दोस्तों बात करते हैं हमारी छठी यानी कि सिक्स बहुत बड़ी बैड हैबिट की। वो ये होता है कि बहुत सारे फोटोग्राफर्स क्या करते हैं, अपने कार्ड को कैमरा की जगह जो है कंप्यूटर में फॉर्मेट करते हैं, यानी कि कार्ड को पहले कंप्यूटर में लगाया और उसके बाद जो है वो अपने कार्ड को फॉर्मेट करते हैं। अब इससे दो नुकसान होते हैं, एक तो आपका कार्ड डैमेज हो सकता है, दूसरा ये कि अगर आप कम, आपके, आप, आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कार्ड को फॉर्मेट करेंगे तो जो उसका डेटा प्रोसेसिंग की स्पीड है वो भी काफ़ी स्लो हो जाएगी। यानी कहने का मतलब है कि आपकी जो कार्ड की राइटिंग स्पीड है वो भी स्लो हो जाती है। तो अगर आपको अपने कार्ड को फॉर्मेट ही करना है तो दोस्तों उसे आप हमेशा अपने कैमरा में फॉर्मेट कीजिए, आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पर नहीं। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी सेवन्थ सबसे बड़ी मिस्टेक की। बहुत सारे फोटोग्राफर्स क्या करते हैं, जब फोटोज को शूट करते हैं तो कई बार उनकी बैटरी जो है बिल्कुल वन परसेंट पे पहुंच जाती है, तो भी वो बराबर शूट करते रहते हैं और शूट करते करते ही जो है बैटरी उनकी खत्म हो जाती है। तो ये भी एक बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है। अगर आपकी बैटरी चार या पाँच परसेंट पे पहुंच गई है तो आप पहले भैया अपनी बैटरी को रिप्लेस करिए, चार्ज करिए, उसके बाद शूटिंग करिए। क्योंकि क्या होता है कि अगर आपकी बैटरी बिल्कुल खत्म हो गई है और आप शूट कर रहे हैं और चलते चलते आपका कैमरा बंद हो गया तो भी आपका जो SD card है, मेमोरी कार्ड है, वो डैमेज हो सकता है या आपका जो डेटा है वो करप्ट हो सकता है। अब बात करते हैं हमारी आठवीं BAD हैबिट की। तो सबसे बड़ी BAD हैबिट ये होती है, कई फोटोग्राफर्स क्या करते हैं दोस्तों कि उनकी कैमरा की बैटरी जो है बिल्कुल दो परसेंट या एक परसेंट पे होती है, तब वो पिक्चर्स को ट्रांसफर करना शुरू करते हैं, अपने अपने कैमरा को अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं और जब वो ट्रांसफर कर रहे होते हैं उसके बीच में ही जो है बैटरी खत्म हो जाती है। और उसके बाद सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि भाई जब वो दोबारा लगाते हैं चार्ज करने के बाद तो आप देखते हैं कि आपका कार्ड रीड ही नहीं कर रहा, आपका कैमरा ठीक से कनेक्ट नहीं हो रहा है, डेटा जो है बराबर से रीड ही नहीं कर रहा। तो ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक है। तो आप इस बात का ध्यान रखें, जब भी आप अपनी फोटोज को ट्रांसफर करें तो आप चेक कर लें कि आपकी कैमरा के अंदर बैटरी इनफ हो जब तक कि ट्रांसफर ना हो जाए। अब बात करते हैं दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट नाइन्थ BAD हैबिट की। कई बार लोग क्या करते हैं, या कई बार हम कह सकते हैं BAD हैबिट ना होकर कई बार मिस्टेक भी होती है कि हम जब अपने पिक्चर्स को ट्रांसफर कर रहे होते हैं अपने लैपटॉप से कंप्यूटर के अंदर, या कई बार हम अपने जो कार्ड को जो है लगाते हैं कार्ड रीडर में और अपने फोटोज़ को ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं, तो आप देखते हैं कि वहाँ पर जो है सारे से फोल्डर्स बन जाते हैं जहाँ पर आपकी पिक्चर्स ट्रांसफ़र हुई है, और वो फोल्डर्स जब दिख रहे होते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर तभी जो है आप कार्ड रीडर से अपने कार्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो आप ऐसा बिल्कुल मत करिए दोस्तों, आप पहले सारी पिक्चर्स को ट्रांसफ़र होने दीजिए, जल्दीबाजी में आप कार्ड रीडर से अपने कार्ड को बाहर मत निकालिए और पूरी तरह से जब आपका डेटा पूरा रिटर्न हो जाए आपके आपके डेस्कटॉप कंप्यूटर या लैपटॉप कंप्यूटर पे, उसके बाद ही जो है आप अपने कार्ड को रिमूव करिए। आपके फोल्डर्स ओपन है और आपने सीधा कार्ड बाहर निकाल दिया कार्ड रीडर से, तो यहाँ पर भी दोस्तों आपका कार्ड डैमेज हो सकता है, आपका पूरा का पूरा डेटा जो है वो करप्ट हो सकता है। Last but not the least tenth bad habit क्या होती है कि भैया हमारा जो कार्ड होता है ना, इसे हम पूरा मल्टीपर्पज यूज के लिए रखते हैं। यानी कि हम क्या करते हैं, इस कार्ड के अंदर हम शूट नहीं कर रहे हैं तो इसमें हमने अपना कुछ डेटा भर दिया, कुछ गाने भर दिए, कुछ उसमें अपने फिल्म डाल दी, या हमने कुछ उसमें डॉक्यूमेंट्स डाल दिए, और फिर उसी कार्ड को हमने अपने कैमरा में लगा लिया और भैया शूट करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर भी दोस्तों कई बार क्या होता है, अगर आप इस तरह से करेंगे तो आपके कार्ड के अंदर जो है मॉलवेयर या हम कह सकते हैं कि वायरस, इस तरह का अटैक हो सकता है। और उसके अलावा दोस्तों अगर आपने ऑलरेडी इसमें डॉक्यूमेंट्स, फिल्म या गाने भरे हुए हैं और आप उस कार्ड को लगा के चला रहे हैं तो भी आपके कैमरा के अंदर उस कार्ड को कई बार वो डैमेज हो जाता है, कई बार कार्ड बराबर से रीड नहीं करता और यहाँ पर दोस्तों आपका हो जाता है बहुत बड़ा नुकसान। तो उम्मीद है ये जो आज टेन BAD हैबिट्स या टेन मिस्टेक्स मैंने आपको जो बताई है आप इसका ध्यान रखेंगे। ये बहुत सिली मिस्टेक्स होती हैं दोस्तों, हमें कई बार जाने अनजाने में पता नहीं चलता। अगर आप इन 10-12 बातों का जो मैंने आज बताई आप ध्यान रखेंगे तो I am sure कि आपका जो कार्ड है कभी भी डैमेज नहीं होगा। उम्मीद है आज इस वीडियो से आपको थोड़ी सी हेल्प मिली होगी, थोड़ा सा ओवरव्यू मिला होगा कि भैया कैमरे की तरह जो है हमारा एक कार्ड भी उतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भैया सारी फोटोज़ जो है, सारा डेटा जो है वो इस कार्ड पे ही आता है, तो इसको संभाल के रखना बहुत ही ज़रूरी है, ये हमारी एक जिम्मेदारी बनती है। आज का वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे इंतजार। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। And don't forget to subscribe my channel, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं दिल को लगता है बहुत ही अच्छा। Thanks for watching.